ये जो आप देख रहे हैं इसे क्या कहते हैं? आप सभी लोगों के दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि इसे कंप्यूटर कहते हैं। यही वो कंप्यूटर है जिसको हम या तो ऊपर वाला या तो नीचे जो दोनों फिगर दिखाई दे रहा है उसके रूप में जानते हैं। जो ही हम लोग बोलते हैं कंप्यूटर, तो कंप्यूटर का मतलब ही दिमाग में आ जाता है कि एक कुछ इस तरीके का जो डेस्कटॉप है यह आता है। वास्तव में ये कंप्यूटर होता क्या है, कंप्यूटर क्या होता है? तो हम आपको बता दें कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे द्वारा दिए गए सूचनाओं को वो क्या करता है, ग्रहण करता है और उसको क्या करता है, प्रोसेस करता है। जो कमांड दिया गया था उसके अनुसार क्या करता है, उसको प्रोसेस करता है और बहुत ही कम समय में बहुत ही शुद्ध तरीके से हमको क्या कर देता है, रिजल्ट दे देता है। तो कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे द्वारा ली गई सूचनाओं को ग्रहण करता है और बहुत ही कम समय में वो हमको क्या कर देता है, तुरंत हमको रिजल्ट दे देता है। और सबसे अच्छी बात है कि इसमें समय बहुत कम लिया जाता है, बहुत कम समय में और शुद्ध होता है, कोई गलती नहीं होती है। जैसा हम कमांड देते हैं उसी तरीके से हमको वो रिजल्ट देता है। वास्तव में कंप्यूटर को कुछ ऐसे सोचो कि कुछ आता हो तो बहुत ज़्यादा विद्वान नहीं है, लेकिन हाँ, जो उसको प्रोसेस सिखाया जाता है, जो उसको प्रोसेस बताया जाता है, जो उसमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए जाते हैं, वो उसके अनुसार बिल्कुल वैसे ही काम करता है। अगर हमारे द्वारा सही इनपुट दिया जाए तो आउटपुट भी एकदम बिल्कुल करेक्ट देता है। इसलिए हम लोग अपने साथ में क्या करते हैं, कंप्यूटर रखते हैं, क्योंकि उससे जब हम कोई कैलकुलेशन वगैरह करते हैं, कुछ प्रोसेस उसको उसको देते हैं करने के लिए, तो बिल्कुल रिजल्ट अच्छा करके देता है। चलिए आइए जानते हैं कंप्यूटर के बारे में कुछ रोचक बातें। जैसे अगर हम आपको बता दें कि कंप्यूटर बना किससे है, तो कंप्यूटर जो है अंग्रेजी भाषा के शब्द से बना है। अंग्रेजी भाषा में एक शब्द होता है कंप्यूट, उसका क्या मतलब होता है, उसका मतलब होता है गणना करना। उसी से जो है यह कंप्यूटर बना है। ठीक, कंप्यूटर जो बना है वो कंप्यूट शब्द से बना है। कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कंप्यूटर किस शब्द से बना है, तो ध्यान रखिएगा कंप्यूटर कंप्यूट शब्द से बना है और इसका अर्थ होता है गणना करना। इसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम हिंदी में संगणक कहते हैं। आप लोग देखे होंगे कि हिंदी में या संस्कृत में लिखते वक्त में लिखते हैं संगणक। संगणक मतलब क्या होता है, कंप्यूटर। और इसके बारे में भी कुछ और हम रोचक बारे रोचक जानकारियां लेकर के आए हैं, आप लोगों को दे रहे हैं। ध्यान दीजिएगा कि जो सबसे पहले जो कंप्यूटर शब्द का अगर कहीं प्रयोग किया गया तो वो ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी जिसको आप लोग कहते हैं, उसमें 1613 में, उसके अनुसार अगर बात करें हम कि ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार, तो 1613 में अंग्रेजी के लेखक थे रिचर्ड ब्रेथवेट, इनकी एक पुस्तक थी द यंग मैन्स ग्लीनिंग्स। इसी पुस्तक में वे सबसे पहले कंप्यूटर शब्द का जिक्र करते हैं, कंप्यूटर शब्द का प्रयोग करते हैं और इसके बारे में जो हमको डेटा प्राप्त होता है वो ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी से हमको प्राप्त होता है कि हाँ 1613 में एक पुस्तक लिखी गई थी रिचर्ड ब्रेथवेट के द्वारा, जो पुस्तक का नाम था द यंग मैन्स ग्लीनिंग। उसी में जो है सबसे पहले कंप्यूटर शब्द का प्रयोग किया गया था। ठीक, बहुत अच्छी जानकारी है। 1613 में सबसे पहले और, और आज हम इस समय में जो अभी आप लोग देखे हैं उस रूप में कंप्यूटर को देख पाते हैं। और ध्यान रहे, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं पॉइंट है, इसको आप लोग जरूर याद कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर जो बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, उसमें आप लोग इनको पहचान भी लीजिए। पूछा जाता है कि कंप्यूटर का जन्मदाता किसे कहा जाता है, तो उत्तर आता है चार्ल्स बैबेज। जी हाँ, चार्ल्स बैबेज ही कंप्यूटर के जन्मदाता कहे जाते हैं। ये इनका आप फोटो देख ही रहे हैं। तो ये रही आपके, आपको कंप्यूटर के बारे में रोचक जानकारी। कैसी लगी आप लोग कमेंट कर करके जरूर बताइएगा। चलिए आगे हम कुछ और फैक्ट के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।